आप जानते हैं कि पाचन तंत्र, परिसंचरण तंत्र, श्वसन तंत्र और उत्सर्जन तंत्र एक दूसरे से बहुत निकट का संबंध होता है इनमें, है ना। और सोचिए यदि इन तंत्रों में आपसी तालमेल ना रहे तो क्या शरीर पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो अगर पाचन तंत्र भोजन को पचाने का कार्य ना करे, भोजन रक्त में मिल पाएगा कि नहीं? श्वसन तंत्र के द्वारा ऑक्सीजन रक्त में ना मिल पाए तो क्या शरीर को ऊर्जा मिल पाएगी? अतः शरीर के विभिन्न अंगों में तालमेल को बनाए रखने के लिए यह जरूरी होता है कि कि तंत्रिका तंत्र क्या करता है, इसको तालमेल को बनाए रखता है। और यह तालमेल बनाए रखने के लिए कौन कार्य करता है? तंत्रिका तंत्र। अब जानते हैं कि तंत्रिका तंत्र के कौन कौन से अंग होते हैं जो तालमेल बनाए रखने के लिए क्या क्या करते हैं, इनका सहयोग करते हैं। जैसे कि आप लोग खेलते हैं, पढ़ते हैं या सवाल हल करते हैं तो ये सभी कार्य आप सोच समझकर अपनी इच्छा के अनुसार करते हैं, है ना। और इन सभी पर क्या करता है, मस्तिष्क जो होता है वो क्या करता है, नियंत्रण बनाए रखता है। कुछ क्रियाएँ हम बिना सोचे समझे करते हैं, जैसे कि आपके पैर में जब कांटा गड़ जाता है तो आप अपना पैर क्या कर लेते हैं, तुरंत हटा लेते हैं, है ना। यही कार्य उसी प्रकार से तेज़ी से होता है जैसे कि आप बिजली का बटन दबाते हैं तो बल्ब क्या हो जाता है, तुरंत जल उठता है। तो इन क्रियाओं पर हमारे मस्तिष्क का नहीं बल्कि कौन कार्य करता है, मेरुरज्जु कार्य करता है, है ना। मेरुरज्जु इसका नियंत्रण करता है। तो मस्तिष्क और मेरुरज्जु के धागे के समान अनेक रचनाएँ निकलकर हमारे संवेदी अंगों और शरीर के विभिन्न भागों में फैले रहती है। इन्हीं को हम क्या कहते हैं, तंत्रिकाएँ कहती है, जो सूचनाओं का आदान प्रदान करती है। अब ये संवेदी अंग होते क्या हैं, तो आप जानते हैं कि हमें आँखों से प्रकाश का, कानों से ध्वनि का, नाक से गंध का और जीभ से स्वाद का और त्वचा से स्पर्श का अनुभव होता है। और यही आँखें, कान, नाक, जीभ और त्वचा ही हमारे क्या कहलाते हैं, संवेदी अंग कहलाते हैं। इस प्रकार से तंत्रिका तंत्र हमारे शरीर में मुख्य कार्य निभाती है, है ना, और ये ही सूचनाओं का आदान प्रदान करती है।